नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है din bhar ki badi khabar को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
कोरोना पर वार के लिए गहलोत सरकार का बड़ा फैसला, मास्क पहनना होगा अनिवार्य, बनेगा नया कानून। जी हां, राजस्थान सरकार एक ऐसा कानून लाने की योजना बना रही है जिससे राज्य में मास्क पहनना अनिवार्य हो जाएगा। इसके साथ ही ऐसा कानून लाने वाला यह पहला राज्य बन जाएगा। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान संबोधित करते हुए प्रेस को कहा कि राज्य सरकार कोविड 19 संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए मास्क पहनना अनिवार्य करने की योजना बना रही है। इसके लिए आगामी विधानसभा सत्र में एक विधेयक पेश किया जाएगा। जब तक वैक्सीन नहीं मिल जाती तब तक हाथ धोना, मास्क पहनना और सामाजिक दूरी बरकरार रखना कोरोना के से बचने का एकमात्र जरिया है। गो कोरोना गो कहने वाले केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले भी हुए कोविड पॉजिटिव, अस्पताल में भर्ती। जी हां, केंद्रीय मंत्री और रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष रामदास अठावले कोरोना से संक्रमित पाए गए हैं। रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद अठावले को इलाज के लिए बॉम्बे हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। न्यूज एजेंसी एएनआई को केंद्रीय मंत्री के दफ्तर ने यह जानकारी दी है। अठावले ने गो कोरोना गो का नारा दिया था, जो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुआ था, जिसके लिए उनका खूब मजाक भी बनाया गया था। अठावले के संक्रमित पाए जाने के बाद एक्ट्रेस पायल घोष सहित कई लोगों को कोरोना जांच कराने की होगी। सोमवार को आपको बता दें कि रामदास अठावले ने पायल घोष को पार्टी की सदस्यता दिलाई है। इस मौके पर कई लोग समारोह में मौजूद थे। इन सभी को फिलहाल आइसोलेट होने और टेस्ट कराने के लिए कहा गया है। सीएम योगी का सपना हो रहा है पूरा, उत्तर प्रदेश की ग्रामीण महिलाएं लिख रही हैं तरक्की की नई इबारत। जी हां, उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में आगे बढ़ रही है। ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं में आई जागरूकता नारियों के सम्मान की नई इबारत लिख रही है। महिलाओं को सशक्त व आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में राज्य सरकार की योजनाएं कारगर साबित हो रही हैं। कोरोना के दौरान योगी आदित्यनाथ ने प्रवासी लोगों की मदद करने के लिए नई योजनाओं को प्रदेश में लागू किया है, जिसमें महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए स्वयं सहायता समूहों का गठन किया गया है, जिससे यूपी के ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं को काफ़ी लाभ मिल रहा है। भाजपा के विज्ञापन से नीतीश कुमार हुए गायब तो कांग्रेस ने खेला सहानुभूति कार्ड। जी हां, जैसे जैसे मतदान की तारीख नजदीक आ रही है वैसे वैसे बिहार विधानसभा का चुनाव रोचक होते जा रहा है। विधानसभा चुनाव से जुड़े हुए भाजपा के विज्ञापनों और पोस्टरों में नीतीश कुमार की तस्वीर नहीं होने को लेकर अब कांग्रेस पार्टी ने जदयू के साथ सहानुभूति कार्ड खेला है।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने दावा किया कि भाजपा ने नीतीश कुमार को अभी पोस्टर से गायब किया है, लेकिन 10 नवंबर को बिहार से ही गायब कर देगी। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि नीतीश कुमार के खिलाफ लोजपा प्रमुख चिराग पासवान की बयानबाजी के पीछे भाजपा है। बिहार से संबंधित कांग्रेस की चुनाव प्रबंध समिति के प्रमुख सुरजेवाला ने दावा किया कि 7 नवंबर को मतदान खत्म होने के बाद भाजपा जदयू को कूड़ेदान में डाल देगी। ये लोग नीतीश बाबू को दूध से मक्खी की तरह बाहर निकालकर फेंक देंगे, इसीलिए लोक जनशक्ति पार्टी को जदयू की सारी सीटों पर खड़ा किया है और भाजपा के 50 उम्मीदवार लोजपा के चुनाव चिन्ह पर जदयू के खिलाफ लड़ रहे हैं। चीन को अमेरिका ने दिया सख्त संदेश, अमेरिका भारत के साथ खड़ा रहेगा। जी हां, अमेरिका ने भारत की धरती से चीन को साफ संदेश दिया है कि वह भारत के साथ खड़ा है। अमेरिका का यह ऐलान उस वक्त हुआ है जब भारत और चीन के बीच एलएसी पर तनाव बरकरार है। दरअसल भारत और अमेरिका ने एक महत्वपूर्ण रक्षा समझौता किया, जिससे अत्याधुनिक सैन्य प्रौद्योगिकी, उपग्रह के गोपनीय डाटा और दोनों देशों के बीच अहम सूचना साझा करने की अनुमति होगी। चीन को साफ संदेश देते हुए मंगलवार को अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने भारत के साथ रक्षा सहयोग के समझौते के दौरान कहा कि हमने राष्ट्रीय युद्ध स्मारक का दौरा किया, जिसमें भारतीय सशस्त्र बलों के बहादुर पुरुषों और महिलाओं को सम्मानित किया गया था, जिन्होंने दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के लिए बलिदान दिया था, जिसमें गलवान घाटी में पीएलए द्वारा मारे गए 20 लोग भी शामिल थे। अमेरिका भारत के साथ खड़ा होगा क्योंकि वे अपनी संप्रभुता स्वतंत्रता के लिए खतरों का सामना कर रहा है।